कि अच्छ पूरा देखा वाग को फास फिल्म नहीं है लेकिन दीपक डुगरिया कि इसमें जो करेक्टर बहुत लोगों पसंद किया साथ फ़ली खान का भी करेक्टर उतना नहीं मजा है जितना कि दीपक ने समें मजा दिया कि अच्छो को स motion की को इसमें देखा जाया सिर्फ एक सीन के लिया अगया है उसकर वाल उसकर कमाल कर पा कि अच्छ मर की शप्रिए कहानी नहीं कर ना निच्वर्ण को किए अपके जरी सेफ अली खान जी को बढ़ाया देना चाहूंगा बहुती गजब का और बहुती कमाल का एक्ट किया उन्होंने और जो गेट आप है वो रियल में जो रियल नागा साधू होते हैं वो जो मेक अप में उन्होंने बहुत गजब का काम किया बहुत अलगग मुजिक नथिंग बैग्राउंड म्यूजिक बोल सकते हो म्यूजिक तो था ही नहीं ऑवराल यही मैसेज देते हैं कि इनसान जो गलत करता उसके कर्मों की सजा उसको एक दिन जरूर मिलते कोई भी हो अच्छे फिलेगे पिचर अच्छे है फिल्म की जो इस्टोरी है उससाब से पिचराइच किया है आटीस उसाब से पर्फोर्मर है साइफएली खान का महादेव का रूप बहुत अच्छा उसने काम किया दिपक डोग्रियाल का भी अगविया है और जो स्टोरी उस आफ से सही लोकेशन तो बहुत अच्छे हैं, एकदम जैसा स्टोरी है, उस आपका एक ज्यक्ट लोकेशन है, और डारेक्शन भी ठीक है, पिचर का फोटोग्राफी भी बहुत अच्छी है It's a mind-blowing film, it's lovely, it's entertaining, and the main, I think the jinx of it is held by Deepak Dobryyal and Cephali Khan, and their chemistry is something that you should definitely watch The Naga look of Cephali Khan is really sexy, he looks amazing, so please go and watch him The story was good, the dialogue writing was fabulous, cinematography में उतना मजानी आया, color grading में उतना मजानी आया, editing भी बहुत minimal थी, जो की हो सकती थी And in acting-wise, Cephali Khan was quite expected, जैसा हो करेंगे, role ही वैसा था कि revengeful है, तो he was all grumpy all the time लेकिन दीपक जी का काम बहुत ही बहतरीन है, उनने इस character को एक अलग ही पहलू ले आए, मतलब कुत्तों के साथ जा रहे है, खुद भी कुत्ते के तरफ बहेव कर रहे है, characteristics, sniff कर रहे है And so I liked his acting more than Saif Ali Khan पिचर अच्छी है, मज़ा आया पिचर देखकर, और Saif Ali Khan की acting आपको surprise करेगी, Saif Ali Khan बहुत रियल लग रहे है इस पिचर में और एक भी परसेंट आपको कहीं ही लगेगा कि आदमी नवाब है, यासा लगेगा कि आदमी नागोरी पैदा हुआता है, नागोरी है और नागोरी ही रहेगा जिन्दगी बाद अच्छा है, पूरी फिल्म इंडस्ट्री में एक ही एक्टर है जो बहुत अंडर प्ली करते है और लोगों को बहुत कम एक्स्पेक्टेशन होती है उनसे, मगर ही माइंड ब्लॉइग, जब भी उनको को चैलेंजिंग रोल मिलता है और वो हमेशा उस कारेक्टर के साथ बह में फिच्चरों को फैन हो और मैं नया सिने मा पसंब तो मै किसी इंडिोविजूल का नहीं हो या मैं किसी सोफोलो करता हूं, इसलिए मैं पिच्चर देखने नें गया और मुझे ही धिए जो पिच्टर बनी है इस पिच़र में नया क्या है अलक जो वही देखनिए जी एक झाल झाल